नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। इस वक्त की बड़ी खबर दिल्ली LAL Quila हिंसा से जुड़ी हुई मिल रही है। दिल्ली लाल किले पर हुई हिंसा में Deep Sidhu समेत 8 आरोपियों पर दिल्ली पुलिस ने इनाम घोषित कर दिया है। लाल किले पर झंडा फहराने वाले जुगराज सिंह पर दिल्ली पुलिस ने रखा है 1 लाख का इनाम। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर आप तक Newz World India पहुंचा रहा है, जिसके चलते यहां पर अब आरोपियों पर इनाम की घोषणा दिल्ली पुलिस ने कर दी है। और ऐसे में एक और इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही, जहां पर kisan andolan से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर, राकेश टिकैत का बड़ा ऐलान, 6 फरवरी को दिल्ली एनसीआर में नहीं होगा चक्का जाम। दरअसल बीते दिनों एक खबर सामने आई थी जहां पर 6 फरवरी को दिल्ली एनसीआर में किसानों ने चक्का जाम करने की बात कह दी थी, लेकिन अब बीकेयू के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने यह बात कह दी है कि 6 फरवरी को चक्का जाम नहीं होगा, लेकिन दबाव के आगे नहीं झुकेंगे। कहा आंदोलन कमजोर नहीं हुआ, लड़ाई जारी रहेगी। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर आप तक पहुंचा रहे हैं, जहां पर राकेश टिकैत का यह बड़ा बयान सामने आ गया। राकेश टिकैत ने साफ तौर पर यह बात कह दी है कि आंदोलन लगातार जारी रहेगा, लेकिन 6 फरवरी को जो चक्का जाम होने की बात यहां पर कह दी गई थी वो अब बिल्कुल नहीं होगी। चक्का जाम नहीं किया जाएगा, लेकिन आंदोलन कमजोर नहीं होने दिया जाएगा, लड़ाई हमारी जारी रहेगी। करीब 71 दिन हो गए हैं, 71 दिन में ऐसे लगातार आंदोलन यहां पर चल रहा है। बीते दिनों भी ये खबर सामने आई थी जहां पर 6 फरवरी को दिल्ली कूच करने की बात कह दी थी, चक्का जाम करने की बात किसानों की तरफ से कही गई थी, लेकिन अब राकेश टिकैत ने साफ कर दिया है कि 6 फरवरी को चक्का जाम नहीं होगा, आंदोलन लगातार जारी रहेगा। साथ ही साथ आपको यह भी बता दें कि दिल्ली लाल किले पर हुई हिंसा में Deep Sidhu समेत 8 आरोपियों पर दिल्ली पुलिस ने इनाम घोषित कर दिया है और ऐसे में फरार चल रहा है Deep Sidhu, जिसको पकड़ने का पूरा प्रयास भी यहां पर किया जा रहा है। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर आप तक पहुंचा रहे हैं।